हे गार्स वालकम बैक टू अंदर वीडियो दोस्तों सामसंग गैलेक्सी एस टुएंटी फी 5G में फाइनली एक मैसिब अपडेट यानि कि 1.3 बी का अपडेट रिसीब हो जोगा है दोस्तों क्या ये अपडेट एंडरोड 14 का है या फिर कोई मेजर चीज़े इसमें चेंज हुई है दोस्तों सारी बात करेंगे इस वीडियो में तो वीडियो को आन तक देखना दोस्तों मेक सुर आप चैनल पर नो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्यों मैं ऐसे टेख वीडियो आप लोग के लिए लात राता हूं नमस्काल दोस्तों मेरा ना मेरी सब और आज में लोग बात करने वाला है इसी Samsung Galaxy S25G में एक न्यू अपडेट के बारे में सबसे पहले दोस्तों इस update के change log पे अगर आप ध्यान दोगे तो यहाँ पे कुछ-कुछ बाते mention की गई है तो सबसे पहली बात कि यहाँ पे mention किया गया है कि यहाँ पे device का stability, device का performance को boost किया गया है तो थर्ड चीज यहां पे है यहां पे इसका file size तो दोस्तो बाड़ा सो 94 MB का यह file size के साथ आता है approach 1.3 GB का है यह और दोस्तो यहां पे यह आता है August की security patch के साथ तो यह तो थी change log के बारे में अब बात करते हैं दोस्तो यहां पे experience के बारे में यहां पे performance जैसा पहले था वो ऐसा अभी भी है यहां पे UI आपको पहले के जैसे ही smooth मिलती है बर दोस्तो अभी थोड़ा सा क्या हुआ है कि यहां पे third party application में मुझे जो 120 Hz पे पहले smooth feel होता था वो थोड़ा सा कम feel होता है कुछ-कुछ applications में अब दोस्तो बात करें यहां पे कोई jitter या lag की तो मुझे कोई भी देखने को नहीं मिला है और सो overall दोकर बात करूँ तो performance के मामले में मुझे सब चीज यहां पे पहले के जैसा ही नज़रा है अब जो second चीज बात कर लेते हैं यहां पे इसके camera के बारे में तो camera में यहां पे दोस्तो मुझे कोई भी major improvement नहीं लगा है यहां पे camera performance पहले की जैसा ही है बरसो यहां पे मुझे camera में एक problem नज़रा है यहां पे अगर आप लोग viewfinder में देखोगे तो camera को आप जब 1x से 0.5x में यानि की white से ultra wide में switch करोगे तो यहां पे इसका viewfinder में color shift कर जाता है यानि की viewfinder में colors थोड़े से fade नज़राते हैं यहां पे ultra wide में बरसो picture आप जैसे click कर लोगे तो उसके बाद फिर picture पहले के जैसा ही आपको देखने को मिलेगा पहले के जैसा ही colors आएंगे, startments आएंगे अभी दुस्तो मैं अगर आपको यहां पे दिखाना चाहूं तो साइब यह camera में अभी catch नहीं हो पा रहा है बर दुस्तो अगर आपको लोग real देखोगे तो आपको feel होगा कि हाँ थोड़ा सा color shift होता है viewfinder में ना कि picture किलिक करने के बाद ओईसे दुस्तो यहां पे मैंने picture अपडेट से पहले और अपडेट के बाद किलिक किया है यहां पे कोई भी major changes आपको देखने को नहीं मिलना होगा यहां पे ultra wide हो गया, wide हो गया, telephoto हो गया nó lenses से यहाँ पर मैंने picture click करके रखा है update के पहले update के बाध का यहाँ पर majorly कोई भी changes यहाँ पर नजर नहीं आ रहा है मुझे दोसो आप बात करते हैं वीडियो के बार में तो वीडियो भी पहले के जैसा ही है यहाँ पोई इसमें improvement नजर नहीं आया है अब सो finally बात करते हैं यहाँ पर battery के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर battery में मुझे थोड़ा सा improvement नजर आया है यहाँ पर battery में थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा है कि हाँ पहले के मुकाबली यह थोड़ा सा backup अच्छा दे रहा है बर दोस्तों यहाँ पर अगर आप लोग notification पैनल पर scroll करते हुए देखोगे तो यहाँ पर मुझे एक नया toggle दिखता है वो है multi control का आप दोस्तों यह पहले से था या अभी नया आया है मुझे यह पता नहीं है आप लोग comment करके बताओ क्या आप लोग को पहले सी update में है या फिर नया आपको देखने को मिल ला है दोस्तों इस feature में क्या होता है कि अगर आपके पास Samsung के अलग अलग product है या फिर टैब है या फिर laptop या फिर watch है तो आप लोग easily इसको connect कर सकते हो as a apple ecosystem जैसे वहाँ पर connect होता है वैसे यहाँ पर भी connect हो जागा secondary window के तरह आप इसमें भी use कर सकते हो दोस्तों यहाँ पर इसके अलावा मुझे कोई भी major improvement या फिर कोई major changes मुझे देखने को नहीं मिला हाँ दोस्तों मैं यह भी कहना चाहूँगा कि यह major कोई improvement नहीं लाया है तो इसमें कोई degradation भी नहीं है आपके device के लिए update अच्छा ही साबित होने वाला है और इतना बड़ा update देने का कारण यह भी हो सकता है कि next update में यह लोग 1EY6 का update इसमें roll out करें तो हो सकता है दोस्तों internally कुछ कुछी चीज़ इसमें change की जा रही है ताकि यह अगला वाल update है उसको जहल सकता है तो इस update के बारे में मैंने जितना भी experience के आपको बता दिया